हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G K with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम कंप्यूटर में प्रश्न पढ़ने वाले हैं और कंप्यूटर से संबंधित लगभग सौ प्रश्न पढ़ेंगे और हम ये कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग भाषा या कंप्यूटर की भाषा से संबंधित हैं। ये बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और मतलब हर एग्ज़ाम में इसमें तीन से चार प्रश्न यहाँ से पूछे ही जाना है। अगर आप पटवारी की तैयारी कर रहे हैं, ग्रुप टू की तैयारी कर रहे हैं, तो आप समझिए उन उन्हीं में से प्रीवियस ईयर्स में से कुछ क्वेश्चन मैंने निकाले हैं तो जो आने की पूरी संभावना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। न्यू है चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको आगे की पूरी वीडियोस मिल सकें। पहला है कंपाइलर क्या है। ये ये समझाने वाला था दो तीन क्वेश्चन, तो मैंने ऐसे थ्योरी टाइप लिख दी है डेफिनेशन। कंपाइलर क्या है, तो कंपाइलर एक एक से अधिक प्रोग्रामों का समूह है। सबसे पहले याद रखिएगा कि ये क्या है, कंपाइलर एक से अधिक प्रोग्रामों का समूह है। उच्च स्तरीय कंप्यूटर भाषा में लिखे प्रोग्राम को किसी दूसरी कंप्यूटर भाषा में बदलता है। ऐसे प्रोग्राम जो कंप्यूटर की भाषा में लिखे रहते हैं उनको दूसरी कंप्यूटर भाषा में बदलता है, मतलब या मशीनी भाषा में बदलता है, उसको क्या बोलते हैं, कंपाइलर। तो कंपाइलर से संबंधित प्रश्न आए तो याद रखिएगा, प्रोग्रामों का समूह है, उच्च स्तरीय लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में बदलता है। अगला है दूसरा V R M L. V R M L V R L में क्या वी आर एम एल में क्या कर सकते हैं, वी आर एम एल में थ्री डी में वेब पेज बना सकते हैं। क्या कर सकते हैं, थ्री डी मतलब थ्री थ्री डायमेंशंस में वेब पेज बना सकते हैं। किसके द्वारा, वी आर एम एल के द्वारा। वी आर एल एम का पूरा नाम क्या है, virtual reality modelling language. V R M L का फुल फॉर्म क्या है, virtual reality modelling language, virtual reality modelling language है। अगला अगला है E R modelling. E R modelling, ये बी आर एम एल का फुल फॉर्म याद रखिएगा, ये आ सकता है। वी से वर्चुअल है और आर से रियलिटी है, एम से मॉडलिंग है और एल से लैंग्वेज है, वर्चुअल रियलिटी मॉडलिंग लैंग्वेज। अगला है E R modelling. E R modelling जो है ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सी को फॉलो करती है, जो प्रोग्राम की भाषा है सी को फॉलो करती है और ये हाई लेवल से स्टार्ट होती है। ई आर मॉडलिंग जो है वो कहाँ से स्टार्ट होती है, E R modelling high level से स्टार्ट होती है और ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सी को फॉलो करती है। मशीन लैंग्वेज में जीरो और एक का मतलब क्या होता है, तो मशीन लैंग्वेज में जीरो का मतलब होता है लो या ऑफ करना और एक का मतलब होता है हाई या ऑन रखना। ये दो बाइनरी डिजिट पे कंप्यूटर काम करता है, तो जिसमें जीरो का मतलब क्या होता है, जीरो का मतलब होता है लो या ऑफ करना और एक का मतलब क्या होता है, एक का मतलब होता है हाई या ऑन। अगला है लॉजिक बॉम्ब। लॉजिक बॉम्ब क्या होते हैं, तो वैध प्रोग्राम, जो वैलिड प्रोग्राम होते हैं उसके अंदर स्थापित ये कोड होते हैं। क्या होते हैं लॉजिक बॉम्ब, क्या होते हैं कि जो कोई कोई भी प्रोग्राम चल रहा है, कोई वैलिड प्रोग्राम चल रहा है, तो उसमें ये स्थापित की जाती है अंदर। जैसे ही उसका प्रोग्राम कंप्लीट होता है, उसकी स्थितियाँ पूरी होती हैं, तो ये एक्सप्लोड हो जाते हैं, इसलिए ही इनको सेट किया जाता है। तो लॉजिक बॉम्ब क्या होते हैं, वैध प्रोग्राम में अंतः स्थापित कोड होते हैं। याद रखिएगा क्या होता है, कोड होता है। लो लेवल लैंग्वेज क्या होती है? लो ले low level sorry language low level language low level language क्या होती है? तो लो लेवल लैंग्वेज मशीनी लैंग्वेज को ही बोला जाता है। आपसे पूछे इनमें से लो लैंग्वेज कौन सी है, लो लेवल लैंग्वेज कौन सी है, या आपसे एल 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 बोल दें, एल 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 का फुल फॉर्म भी लो लेवल लैंग्वेज होता है। आपसे बोल दें इसमें से कौन है, तो एक मशीनी भाषा दिया होगी, जावा दी होगी, सी दी होगी, तो आपको वहाँ पे किस पे क्लिक करना है, मशीनी लैंग्वेज। मशीनी language low level language है। अगला क्वेश्चन है जे एस पी का फुल फॉर्म क्या है? J S P J S P का फुल फॉर्म है Java server pages. J S P का पूरा नाम क्या है? जावा सर्वर पेजेस। क्या है? Java server pages. Friends अगर न्यू है चैनल पे जरूर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने आसपास शेयर कीजिएगा वीडियो को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो को देख सकें। जावा जे एस पी का फुल फॉर्म क्या है? जावा सर्वर पेजेस है। एल्गोरिथम का आलेखी निरूपण क्या कहलाता है? तो एल्गोरिथम का आलोखी आलेखी जो निरूपण है वो फ्लो चार्ट कहलाता है। जे एस पी का पूरा नाम क्या है? जावा सर्वर पेजेस है। जावा वास्तव में क्या है? जावा वास्तव में एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। क्या है? प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। मशीनी कोड कंप्यूटर की मूल भाषा है। मशीन कोड क्या है? कंप्यूटर की मूल भाषा है। इसमें इकाई व शून्य अनुक्रम सम्मिलित होता है। तो मशीनी कोड क्या है? कंप्यूटर की मूल भाषा है और इसमें क्या होता है? इकाई और शून्य होता है। पहले कंप्यूटर को किसके द्वारा प्रोग्राम किया गया था? पहले कंप्यूटर को मशीन लैंग्वेज के द्वारा ही प्रोग्राम किया गया था। ये जे एस पी का फुल फॉर्म जरूर याद रखिएगा, जावा सर्वर पेजेस। क्या हो, स्क्रिप्ट आता है कभी कभी बीच में, लेकिन आपको सर्वर लगाना है, जावा सर्वर पेजेस। अगला क्वेश्चन है जावा क्या है? तो जावा एक हाई लेवल लैंग्वेज है। इसका विकास किसके द्वारा हुआ था? जावा का विकास हुआ था माइक्रो सिस्टम के जेम्स गॉसलिंग द्वारा। जावा एक हाई लेवल लैंग्वेज है, इसका विकास किसके द्वारा हुआ था? माइक्रो सिस्टम के जेम्स गॉसलिंग द्वारा हुआ था। किसके द्वारा? माइक्रो सिस्टम के जेम्स गॉसलिंग द्वारा हुआ था। असेंबली लैंग्वेज क्या है? असेंबली लैंग्वेज एक लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। कैसी है? लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। कंप्यूटर की सहायता से की जाने वाले मौजूदा सिस्टम्स की रिकॉर्डिंग व एनालाइजिंग की विधि क्या है? तो ये है डेटा फ्लो। कंप्यूटर की सहायता से की जाने वाली मौजूदा सिस्टम्स की रिकॉर्डिंग व एनालाइजिंग की विधि क्या कहलाती है? डेटा फ्लो कहलाती है। और ये किसकी सहायता से होती है? कंप्यूटर की सहायता से होती है। फ्रेंड्स ये जो हम कर रहे हैं अभी ये कंप्यूटर वाला, ये इसकी सीरीज़ का हमारा इक्यावनवा भाग कर रहे हैं। मतलब हमारा एक पूरा का पूरा पटवारी का क्रैश कोर्स चल रहा है सौ दिन का, जिसमें हम पचास वीडियो आपको करवा चुके हैं और ये इक्यावनवीं वीडियो है। उसमें आपको हर विषय, चाहे वो विज्ञान हो, चाहे हिंदी हो, चाहे अंग्रेजी हो, चाहे जी के हो, मध्य प्रदेश हो, प्रबंधन हो, हर कुछ मैं करवा रही हूँ। एक और प्रबंधन के लिए तो अलग कोर्स चल रहा है पच्चीस सौ वस्तुनिष्ठ का, साथ में मैंने प्रबंधन के जितने भी परिभाषाएं हैं उनके लिए ट्रिक द्वारा समझा रही हूँ। तो उसका पहला भाग मैं आपको कमेंट बॉक्स में डाल दूँगी, ज़रूर देखिएगा। उससे आपको प्रबंधन की सभी जो जितने भी परिभाषाएं हैं वो ट्रिक द्वारा चुटकियों में याद हो जाएंगी। अगला है V B A. V B A क्या है? वी बी ए का मतलब होता है विजुअल बेसिक एप्लीकेशन। क्या होता है वी बी ए का मतलब? Visual basic application. इसमें डाटा टाइप के लिए चार बाइट की आवश्यकता होती है। विजुअल बेसिक एप्लीकेशन में क्या होता है? विजुअल बेसिक एप्लीकेशन में डाटा बाइट डाटा टाइप के लिए चार बाइट की आवश्यकता होती है। ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले इसका फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, विजुअल बेसिक एप्लीकेशन, और इसमें डाटा टाइप के लिए कितने बाइट की आवश्यकता होती है? चार। ए आई ए आई मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इसकी कोर भाषा क्या है? इसकी कोर भाषा है लिस्प। क्या है? लिस्प है। प्रोग्रामिंग भाषा में मल्टी थ्रेड कॉन्सेप्ट कब आरंभ हुआ? थ्री जी एल में, मतलब थ्री जनरेशन लैंग्वेज में आरंभ हुआ प्रोग्रामिंग भाषा में मल्टी थ्रेड कॉन्सेप्ट। पिता पुत्र का रिलेशनशिप भाषा में क्या कहलाता है? एक अनुपात एम, वन रेशो एम कहलाता है। एच टी एम एल में एक लिंक से दूसरे यू आर एल के साथ जोड़ने के लिए किस टैग का उपयोग किया जाता है? तो H H T M L में एक लिंक को दूसरे लिंक से जोड़ने के लिए किस टैग का इस्तेमाल किया इस टैग का इस्तेमाल किया जाता है। तो एच टी एम एल में एक लिंक को दूसरे यू आर एल के साथ जोड़ने के लिए किस टैग का काम आता है, ये याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैक्रो एक्सपेंशन प्रोग्राम करने वाला ट्रांसलेटर कौन सा है? मैक्रो एक्सपेंशन परफॉर्म करने वाला ट्रांसलेटर है macro pre processor. Low level programming के ट्रांसलेटर्स को क्या बोलते हैं? जैसे कि हाई लेवल के कंपाइलर कहलाते हैं, ऐसे ही लो लेवल के असेंबलर कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? असेंबलर। टेक्स्ट को इटैलिक बनाना है, कोई भी टेक्स्ट को अगर इटैलिक बनाना है तो उसके लिए क्या टैग लगाएंगे? तो उसके लिए ये आई टैग लगाएंगे। अगर टेक्स्ट को इटैलिक बनाना है तो आई टैग लगाएंगे। ऊपर हमने क्या पढ़ा था? ए वाला, एक लिंक को दूसरे लिंक के साथ जोड़ना हो, जोड़ने को क्या बोलते हैं? ऐड बोलते हैं। तो इसलिए इसका सिंबल क्या आ जाएगा? यू वाले के साथ जोड़ना हो तो ए, अगर इटैलिक बनाना हो तो क्या आ जाएगा? इटैलिक बनाना हो तो आ जाएगा आई। ये एच टी एम एल के साथ टेक्स्ट को इटैलिक बनाने के लिए। जावा स्क्रिप्ट का दूसरा विकल्प कौन सा है? जावा स्क्रिप्ट का दूसरा विकल्प है बीबी स्क्रिप्ट। जावा स्क्रिप्ट का दूसरा विकल्प कौन सा है? तो जावा स्क्रिप्ट का दूसरा विकल्प है बीबी स्क्रिप्ट। क्या है? बीबी स्क्रिप्ट है। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं।
फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन पढ़ने से पहले अगर आप मध्य प्रदेश पटवारी की तैयारी कर रहे हैं या ग्रुप टू सब ग्रुप फोर की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ये नोट्स ले सकते हैं। इसमें आपको टोटल दस बुकलेट मिलती हैं, साथ में मिलता है आपको एक व्हाट्सएप का ग्रुप। जिस तरह से क्वेश्चन आप देख रहे हो मैं कंप्यूटर भाषा के करवा रही हूँ, ऐसे ही प्रश्न उस कंप्यूटर ग्रुप में रोज़ दिए जाते हैं। रोज़ छोटे छोटे फुल फॉर्म, चाहे प्रबंधन हो, चाहे मैथ्स हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे हिंदी हो, हर सब्जेक्ट से संबंधित प्रश्न वहाँ दिए जाते हैं और बहुत ही सरल भाषा में तैयार करके दिए जाते हैं। बुक जैसा थ्योरी नहीं दिया जाता है, डायग्राम बना के फ्लो चार्ट में इस प्रकार से आपको फुल फॉर्म याद कराए जाते हैं। तो वहाँ आपकी तैयारी एक ऑनलाइन कोचिंग के रूप में होती है। साथ में आपको भारत में कहीं भी रहते हो ये दस बुकलेट दी जाती हैं। ये बुकलेट आप देख सकते हैं। इसमें एक आपको पूरी की पूरी करंट की मिलती है, जिसमें भारत योजनाएं, मध्य प्रदेश की योजनाएं, बजट, आर्थिक सर्वेक्षण, वन नीति, पशुधन जनगणना, ये सब रहता है। सातवें वॉल्यूम में आपको व्यापम की परीक्षाओं में आए जाने वाले प्रश्न मिलते हैं। आठवें वॉल्यूम में आपको विज्ञान के तीन हज़ार प्रश्न वन लाइनर फैक्ट के रूप में मिलते हैं। नौवें वॉल्यूम में आपको G K मिलता है। G K में सामान्य ज्ञान, खेल कूद, राज व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, इस प्रकार से। और सामान्य अंग्रेजी में वॉल्यूम टेन में आपको अंग्रेजी मिलती है ट्रिक के साथ। ये टो ये टोटल दस बुकलेट के साथ आपको मिलता है एक व्हाट्सएप का ग्रुप। ये ग्रुप आपके लिए एक ऑनलाइन कोचिंग का काम करता है। यही हम आपकी तैयारी करा रहे हैं, यही हम आपको महत्वपूर्ण अपडेट दे रहे हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो में, सभी मेरी वीडियोस की पूरी पी डी एफ यहाँ दी जाती है, करंट अफेयर्स यहाँ फ्री दिया जाता है, मैथ्स मैथ्स रीजनिंग की छोटी छोटी ट्रिक्स, हर एक टॉपिक को टॉपिक वाइज ट्रिक बनाकर बहुत सारे प्रश्नों की प्रैक्टिस कराई जाती है ताकि आप एक टॉपिक वहाँ पे कर लें। इंग्लिश में वोकेबलरी तैयार करवाई जाती है कि कोई अगर सेंटेंस फिल करने आता है तो आप किस प्रकार से करेंगे। तो अगर आप ये सब लेना चाहते हैं तो हमारा चार्ज है इक्कीस सौ निन्यानवे रुपये। भारत में कहीं भी रहते हो आपके पास डिलीवर हो जाएगा। ये मेरा नंबर है, अगर आप लेना चाहते हैं ये नंबर करके आप मुझे पेमेंट करेंगे तो सात से आठ वर्किंग डेज़ में आपके पास पहुंच जाएगा। तुरंत आपको व्हाट्सएप ग्रुप पर जोड़ लिया जाएगा जहां आपकी तैयारी स्टार्ट हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है four G L. Four G L क्या है? फोर जी एल मतलब होता है फोर्थ जनरेशन लैंग्वेज। ये कैसी भाषा है? ये डोमेन आधारित भाषा है। फोर्थ जनरेशन लैंग्वेज कैसी है? डोमेन आधारित भाषा है। अब ये बोल रहे हैं ए और ये ए स्लैश स्लैश ए टैग का इस्तेमाल क्या क्यों होता है? तो पृष्ठों पर लिंक को जोड़ने के लिए होता है। किस लिए होता है? ए और स्लैश ए का टैग का इस्तेमाल क्यों होता है? तो किसी भी पृष्ठ पर अगर लिंक को जोड़ना हो तो इसका इस्तेमाल होता है। जनरल मेटा टैग क्या होता है? ये जनरल मेटा टैग ये होता ये होता है कि पृष्ठ का निर्माण के लिए किस प्रोग्राम का उपयोग हुआ है। पृष्ठ का निर्माण के लिए किस प्रोग्राम का उपयोग हुआ है, ये जनरेटर मेटा टैग होता है। टेबल में कॉलम जोड़ने किसका प्रयोग होता है? T D. Table में कॉलम जोड़ने के लिए किसका प्रयोग होता है? टी डी का होता है। याद रखिएगा, टेबल में अगर कोई कॉलम जोड़ना है तो किसका प्रयोग करेंगे? टी डी का उपयोग करेंगे। H T M L page में टाइटल का टैग क्या कहलाता है? H T M L page में टाइटल का टैग हेड कहलाता है। H T M L page में टाइटल का टैग क्या कहलाता है? हेड। आप एक सूची की संख्या को सात आइटम सूची कैसे जोड़ सकते हैं? डी एल से। कैसे जोड़ सकते हैं? आप एक सूची को संख्या के साथ आइटम सूची से कैसे बना सकते हैं? D L.
एक डेटाबेस में डाटा पुनरावृत्ति, जुदाई, निर्भरता और फाइलों की असंगति का नुकसान है नुकसान होता है। फोर्ट्रॉन भाषा का विकास किसने किया था? फोर्ट्रॉन भाषा का विकास किया था जे डब्ल्यू बैकस ने। कब किया था जे डब्ल्यू बैकस ने? उन्नीस सौ सत्तावन में। ये ये क्वेश्चन जो है वो पूरा नहीं है तो मैं इसको कमेंट में करवा दूंगी। फोर्ट्रॉन भाषा का विकास किसने किया था? फोर्ट्रॉन भाषा का विकास किया था जे डब्ल्यू बैकस ने, उन्नीस सौ सत्तावन में किया था। और फोर्ट्रॉन का विकास, जो फोर्ट्रॉन एक भाषा है कंप्यूटर की, और इसको किसने किया था? इसने इसको आई बी एम के फार्मूला ट्रांसलेटर के रूप में किया गया था। कैसे किया था? आई बी एम के फार्मूला ट्रांसलेटर के रूप में फोर्ट्रॉन भाषा का विकास किया गया था। हाइपोथेटिकल कंप्यूटर क्या कौन सी भाषा है? मशीनी लैंग्वेज में लिखा गया है हाइपोथेटिकल कंप्यूटर। सी भाषा में चार डाटा टाइप के लिए एक बाइट की आवश्यकता होती है। चार डाटा टाइप करना है आपको तो कितनी की आवश्यकता होगी? एक बाइट की। ब्लूटूथ किस प्रकार के नेटवर्क के लिए है? पी ए एन मतलब पर्सनल एरिया नेटवर्क के लिए है। कंपाइलर क्या होता है? कंपाइलर एक ट्रांसलेटर प्रोग्राम होता है जो उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में बदलता है। इंटरप्रेटर जो होता है, जैसे कि क्या अंतर होता है इंटरप्रेटर और कंपाइलर में, तो इंटरप्रेटर क्या करता है, एक एक लाइन को बदलता है बारी बारी से, पहले एक लाइन बदलेगा फिर दूसरी लाइन बदलेगा, जबकि कंपाइलर क्या होता है, एक साथ पूरे प्रोग्राम को ही मशीनी भाषा में बदल देता है। तो ये इंटरप्रेटर और कंपाइलर में अंतर होता है कि कंपाइलर पूरे सोर्स प्रोग्राम को मशीनी लैंग्वेज में बदल देता है, जबकि इंटरप्रेटर एक समय में केवल एक निर्देश को तब्दील करता है। सी भाषा जो होती है उसमें आयताकार कोष्ठकों का प्रयोग सारणी में होता है। सी भाषा में आयताकार कोष्ठकों का प्रयोग क्यों होता है? तो ये सारणी में होता है। सी भाषा में प्रिंट एफ व स्कैन एफ निर्वेश व निर्गम कथन है। इसी भाषा में जो प्रिंट एफ है वो इनपुट अगर हम डालते हैं तो वो प्रिंट एफ के अंतर्गत आएगा और हम आउटपुट हमको मिलते हैं तो वो स्कैन एफ के अंतर्गत आएगा। याद रखिएगा, प्रिंट एफ मतलब आपने इनपुट डाला मतलब निवेश कथन, और स्कैन एफ मतलब निर्गत कथन, निर्गत मतलब आउटपुट कथन, आउटपुट स्टेटमेंट। स्यूडो कोड का स्यूडो कोड का उपयोग क्यों किया जाता है? तो क्रमादेश चरण लिखने के लिए किया जाता है। क्रम से कोई आदेश लिखना है तो वो लिखने के लिए स्यूडो कोड का उपयोग किया जाता है। पास्कल को शिक्षा परक भाषा भी कहते हैं। पास्कल को क्या बोला जाता है? पास्कल को शिक्षा परक भाषा भी बोला जाता है। सी लैंग्वेज एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है। H one H T M L में सबसे बड़ा हेडिंग है। कौन? एच वन। जो सबसे छोटा होगा ना नंबर वही सबसे यहाँ पे बड़ा होगा। एच वन से एच सिक्स तक होता है, जिसमें एच वन सबसे बड़ा होता है और एच सिक्स सबसे छोटा होता है एच टी एम एल में। तो याद रखिएगा H one H T M L में सबसे बड़ा हेडिंग है। फ्रेंड, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे WhatsApp, Telegram, Facebook, Twitter, Insta की लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपने मेरा आपका नंबर मेरे पास व्हाट्सएप पर सेव नहीं कराया है तो सेव करा दिए। स्टेटस के थ्रू आपकी बहुत अच्छी तैयारी होती रहेगी। और अगर आप हमारे नोट्स लेना चाहते हैं सरल भाषा में टू the point, जैसे कि आप वीडियो में पढ़ रहे हैं, तो आप मुझे इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं।
और अगर आपने मुझे इंस्टा पे भी फॉलो नहीं किया हो तो A K A N K S H A one nine five seven के नाम से आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो H one H T M L में सबसे बड़ा हेडिंग है। जावा स्क्रिप्ट में वेरिएबल किस नाम से होता है? तो वेरिएबल वार स्टार नाम से होता है। वार बार वेरिएबल को क्या बोल देंगे? वार और star name, S T R M, इस नाम से होता है variable name. H T M L में अगर लाइन ब्रेक करना हो तो किस चीज़ का उपयोग करेंगे? B R. H T M L में अगर लाइन ब्रेक करना हो तो किस चीज़ का उपयोग करेंगे? बी आर का उपयोग करेंगे, बी आर को इंसर्ट कराएंगे। टेक्स्ट के स्क्रॉलिंग एरिया को एंटर करने के लिए, टेक्स्ट के जो स्क्रॉलिंग एरिया होता है उसको एंटर करने के लिए प्रयुक्त होने वाला H T M L element क्या होता है? मैकरवी होता है। टेक्स्ट के स्क्रॉलिंग एरिया को एंटर करने के लिए प्रयुक्त होने वाला एच टी एम एल का एलिमेंट क्या होता है? मैक्रवी होता है। फाइल सर्वर क्या है? ये भी मैक्रवी भी याद रखिएगा, ये आया हुआ है एग्जाम में। टेक्स्ट के स्क्रॉलिंग एरिया को एंटर करने के लिए प्रयुक्त होने वाला H T M L element क्या कहलाता है? मैक्रवी कहलाता है। फाइल सर्वर क्या है? फाइल सर्वर एक जावा स्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट है। फाइल सर्वर क्या है? फाइल सर्वर एक जावा स्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट है। जावा क्या है? जावा एक स्क्रिप्टिंग भाषा है। File server JavaScript object है और याद रखिएगा फाइल सर्वर क्या है? फाइल सर्वर है जावा स्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट और जावा क्या है? स्क्रिप्टिंग भाषा है। एच टी एम एल दस्तावेज को कहाँ सेव किया जाता है? ए एस सी से, A S C I I, ये एक टेक्स्ट कोड है। यहाँ पर एच टी एम एल दस्तावेज को सेव किया जाता है। एच टी एम एल दस्तावेज को कहाँ सेव किया जाता है? A S C I I में सेव किया जाता है। एच टी एम एल में कमेंट टैग को कैसे प्रदर्शित करते हैं? तो देखो एच टी एम एल में कमेंट टैग को कैसे करते हैं, ये लिखा dash dash and dash dash, ये जो तरीका होता है ये कमेंट को ऐड करने का होता है। टेबल व क्वेरी ऑब्जेक्ट को फॉर्म बनाने के लिए, टेबल व क्वेरी ऑब्जेक्ट का उपयोग क्यों किया जाता है? फॉर्म बनाने के लिए किया जाता है। टेबल व क्वेरी ऑब्जेक्ट का उपयोग किस लिए किया जाता है? फॉर्म बनाने के लिए टेबल व क्वेरी ऑब्जेक्ट का उपयोग किया जाता है। एच टी एम एल में अगर नो स्क्रिप्ट का उपयोग करना है तो क्या करेंगे? जावा स्क्रिप्ट के डिसेबल होने पर विषय वस्तुओं के सभी ब्लॉकों को डिस्प्ले करने के डिस्प्ले करना होता है। मतलब अगर नो स्क्रिप्ट का उपयोग करना होता है तो क्या करना होगा हमें? जावा स्क्रिप्ट के डिसेबल होने पर विषम वस्तु विषय वस्तुओं के सभी ब्लॉकों को डिसेबल करना होगा। क्लास क्या होता है? क्लास एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड होता है। H T M L canvas tag का उपयोग क्यों होता है? तो फ्लाई पर स्क्रिप्टिंग के द्वारा फ्रेम्स क्रिएट करने होता है। H T M L canvas tag का उपयोग क्यों होता है? फ्लाई पर स्क्रिप्टिंग के द्वारा फ्रेम्स क्रिएट करने होता है।
एम्बेड टैग का उपयोग क्यों होता है? यह ब्राउज़र प्लगइन के फेस पेज में होता है। कैनवास का उपयोग फ्लाई पर स्क्रिप्टिंग के द्वारा। और एम्बेड टैग का उपयोग क्यों होता है? एम्बेड टैग का उपयोग होता है ब्राउज़र प्लगइन के पेज में रखता है। एम्बेड टैग का उपयोग क्यों? यह ब्राउज़र प्लगइन को, जो ब्राउज़र का प्लगइन होता है उसको पेज पर रखता है अगर एम्बेड टैग का उपयोग करते हैं। याद रखिएगा, एम्बेड टैग का उपयोग करते हैं तो क्या होता है? ब्राउज़र प्लगइन को पेज में रखता है। नेव एलिमेंट मतलब नेविगेशन जो एलिमेंट होता है वो नेविगेशन लिंक के सेट को परिभाषित करता है। नेविगेशन लिंक के क्या करता है? नेविगेशन लिंक के सेट को परिभाषित करता है। एच टी एम एल में मेटा टैग क्या होता है? मेटा टैग मतलब मेटा नेम इक्वल और ये साइन आ जाएगा। ये इसमें H T M L meta tag का यही साइन होता है, बराबर, इन्वर्टेड कॉमा, स्लैश और ग्रेटर देन। कितने headings H T M L meta tag में होते हैं? एच वन से एच सिक्स तक होते हैं एच टी एम एल के मेटा टैग में। और मेटा नेम का ये आप उसका सिम्बॉल होता है और एच वन से एच सिक्स तक हेडिंग होती है। H T M L five में टैग क्या क्या होते हैं? आई फ्रेम और आई स्लैश फ्रेम। इसका उपयोग यूट्यूब वीडियो बनाने, वीडियो प्ले बनाने में होता है। H T M L five में टैग आपसे पूछेंगे यूट्यूब पर वीडियो बनाने में किस टैग का उपयोग होता है, तो आई फ्रेम और स्लैश आई फ्रेम का उपयोग होता है। अगला है सर्वाधिक मान्य H T M L list कौन सी है? सर्वाधिक मान्य H T M L list है ऑर्डर लिस्ट व रैंडम लिस्ट। कौन सी है? ऑर्डर लिस्ट व random list. H T F H T M L div div जो है एलिमेंट एक ब्लॉक लेवल एलिमेंट है। H T M L div क्या है? एक ब्लॉक लेवल एलिमेंट है। एच टी एम एल में न्यूमेरल लिस्ट क्रिएट करने किसका उपयोग किया जाता है? तो I L type equal to one, इसका उपयोग न्यूमेरल न्यूमेरल टाइप क्रिएट करने के लिए किया जाता है। एम एस पावर पॉइंट में क्या नहीं होता है? एम एस पावर पॉइंट में पेज व्यू नहीं होता है। H T M L fifty में मार्क टैग का प्रयोग टेक्स्ट के हिस्सों को हाईलाइट करने के लिए होता है। मार्क टैग का प्रयोग क्यों होता है एच टी एम एल में? तो एच टी एम एल में होता है मार्क टैग का उपयोग टेक्स्ट के हिस्सों को हाईलाइट करने। एच टी एम एल का फुल फॉर्म तो आपको पता ही होगा, hyper text markup language. Hyper text markup language. Mark का उपयोग क्यों होता है? हाईलाइट करने के लिए होता है। ये भी ध्यान रखिएगा एम एस पावर पॉइंट में पेज व्यू नहीं होता। एच टी एम एल में सेल पेंडिंग क्या होता है? तो यह सेल कंटेंट तथा अपने बॉर्डर्स के मध्य स्थान को निर्दिष्ट करता है, ये स्थान को बताता है। एच टी एम एल में आई फ्रेम का उपयोग एक पेज के भीतर एक पेज को वेब पेज को डिस्प्ले करने होता है। हेड एलिमेंट मेटा डाटा के लिए कंटेनर होता है। हेड एलिमेंट क्या होता है? मेटा डाटा के लिए कंटेनर होता है। एच टी एम एल में एक रिक्त एलिमेंट नो कंटेंट वाला एलिमेंट होता है। एच टी एम एल में रिक्त एलिमेंट क्या होता है? नो कंटेंट वाला एलिमेंट। पास्कल भाषा का आविष्कार किसके द्वारा हुआ था? पास्कल भाषा का आविष्कार हुआ था निकोलस वर्थ के द्वारा। इंटरप्रेटर क्या होता है? किसी प्रोग्राम में अंतःक्रियात्मक रूप से दर्ज किए कमांड, किसी प्रोग्राम में जो अंतःक्रियात्मक रूप से कमांड दर्ज किए जाते हैं वो इंटरप्रेटर कहलाता है।
Link program linker program का उपयोग कहाँ होता है? तो लिंकर प्रोग्राम उस सिस्टम में किया जाता है उपयोग जो प्रोग्राम के ऑब्जेक्ट मॉड्यूल को सिंगल ऑब्जेक्ट मॉड्यूल में लिंक करने में मदद करता है। लिंकर प्रोग्राम का उपयोग कहाँ किया जाता है? उस सिस्टम में किया जाता है जो प्रोग्राम के ऑब्जेक्ट मॉड्यूल को सिंगल ऑब्जेक्ट फाइल में लिंक करने में मदद करता है। लोगो क्या होता है? लोगो का फुल फॉर्म होता है लैंग्वेज ऑफ ग्राफिक ओरिएंटेड, और इसका प्रयोग किसके लिए होता है? लोगो भाषा का लोगो भाषा का प्रयोग होता है बच्चों के लिए। लोगो का फुल फॉर्म क्या होता है? लैंग्वेज ऑफ ग्राफिक ओरिएंटेड। किसके लिए प्रयोग? बच्चों के लिए प्रयोग होता है। लिंकर प्रोग्राम क्या करता है? ऑब्जेक्ट मॉड्यूल को सिंगल ऑब्जेक्ट मॉड्यूल में लिंक करने में मदद करता है। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। ऐसे ही क्वेश्चन अगर आप और डेली पढ़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसकी पी डी एफ मैं आपको पटवारी के पेड ग्रुप में डाल दूंगी। Okay friends, thank you.